गुड मॉनि आज मैं आप लोगों को कॉल सिन एडवांस से रिलिटेड एक एक्जाम्पल देने जा रहा हूँ जिसमें एक शेर होल्डर जो है वो फर्स्ट कॉल मनी का पैसा अलॉर्टमेंट के साथ दे देता है और किस तरह से हम लोग इसका ट्रीटमेंट करेंगे और इसमे रूपीज 2 ओन एप्लिकेशन रूपीज 3 ओन प्रूपीज 5 ओन अलॉर्टमेंट एंड रूपीज 3 ओन फस्ट कॉल टोटल मिला के 10 रूपीज यानि कि यहां पे 600 सेहर का जो होल्डर है वो फर्स्ट कॉल मनी का पैसा अलॉर्टमेंट के साथ में पे कर देता है तो that is called calls in advance पास necessary journal entries in the books of company तो here the working note is allotment में चाहिए था 5000 शेहर पे 5 रूपीज करके 25,000 बट 600 शेहर पे 3 रूपीज करके फर्स्ट कॉल का पैसा हम लोगों को मिल गया ज्यादा तो यह हो गया मेरा 26,800 लेकिन यहां आप लोगों को ध्यान देना है कि जब फर्स्ट कॉल मनी ड्यू करेंगे यानि कि यह वर्किंग नोट में देखे 5000 इन्टो 3 15,000 तो यह जो 600 शेहर पे आल्रेडी 1800 मिल चुका है इसको लेस करके शोग करेंगे यानि कि हम लोगों को फर्स्ट कॉल पे मिलेगा 13 10,200 अब आते हैं जर्नल एंट्रीज में बहुत इंपोर्टेंट है धान देंगे जर्नल एंट्रीज इन दी बुक्स ओफ कंपनी बैंक अकाउंट डेबिट टू शेर अप्लिकेशन 10,000 फाइब ताउजन इंट्व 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 दो, calls in advance जब receive होता है, तो ये credit होता है, क्योंकि general entry के according, golden rule के according, calls in advance business के लिए income है, it is additional income, जिसको adjust करना है next call में, तो total bank में आया 26,800, अब first call money को due करेंगे, share first call account debit to share capital 15,000, 5,000 into 3, then bank account debit, calls in advance account debit to share first call account, calls in advance जब receive हुआ है, तो देखिए वो credit हो रहा है, और जब calls in advance को adjust कर रहे हैं, तो वो debit हो रहा है, it means, जो shareholder already first call का पैसा मेरे को allotment के साथ दे चुका है, वो दुबारा first call में पैसा नहीं देगा, तो इसलिए हम लोग उसको minus करके show करेंगे, तो account में minus करने का rule है, कि जिस चीज को आप general entry में credit करते हो, वो accounts में minus करते समय, debit हो जाता है, तो bank में हम लोगों को मिलेगा 13,200, तो ये था मेरा calls in advance के उपर वीडियो, आप इसको देखो, समझो, चो कि ये single shareholder के उपर है, आपके book में double shareholder के उपर भी मिलेगा, बट ये एक example कापी है, कि आप किस तरीके से उसको maintain करोगे, thank you